हेलो मेरे वीरो, कैसे हो? तो आज हम लोग sources of history इसका लेक्चर नंबर सेकंड देखने वाले हैं, ठीक है। तर विद्यार्थी मित्रांनो, आपण इतिहासाचा दुसरा लेक्चर म्हणजे आपण जे सोर्सेस, ठीक आहे, इतिहासाचे स्रोत जे सुरू केलं होतं त्याचं आज आपण सेकंड लेक्चर बघतोय, ठीक आहे। जर पहिलं लेक्चर नाही बघितलं असेल तर पहिले तो बघून घ्या, तिकडे आपण खूप इंपॉर्टंट गोष्टी डिस्कस केल्या आहेत with respect to sources of history के बारे में, ठीक है। अगर हम लोग देखेंगे लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था Written Sources के बारे में। अभी फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो मैंने पहले भी बोला था कि अगर आपको history जाननी है, ठीक है, history जानने के लिए आपको history पढ़नी पड़ेगी। history आप कब पढ़ोगे? जब कोई इंसान उसे लिखेगा, ठीक है। तो इतिहास कोणीतरी लिहिल। मग जब आप history लिखोगे आपके लिए कुछ, आपके पास कुछ सोर्सेस चाहिए जहां से आप वो पढ़ के history लिखोगे, ठीक है। उसमें से हमारा एक सोर्स था रिटर्न सोर्स, है ना। रिटर्न सोर्स में हम लोगों ने देखा था कि history जो है वो न्यूज़पेपर मतलब सोर्सेस की बात करते हैं। अगर न्यूज़पेपर अगर होगा तो वो भी एक हो सकता है। उसके बाद गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हम लोगों ने देखे, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हम लोगों ने देखे, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, ये भी हमारे लिए एक ऑथेंटिक सोर्स है history जानने के लिए, बहुत सारी इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड करता है। Then हमारे पास आर्काइव्स भी है, है ना। हमारे पास क्या है? आर्काइव्स भी है। आर्काइव्स में जो पुराने डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसे हम स्टोर करके रखते हैं। एंड एशिया का सबसे बड़ा जो आर्काइव है वो इंडिया में ही लोकेटेड है, नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया, है ना। तो बहुत सारे चीज़ें हैं जो बहुत सारे रिटर्न एविडेंसेस है जिसके ऊपर, जिसको पढ़ के, जिसको समझ के हम लोग क्या करते हैं, history लिखते हैं, ठीक है। तो उसी के साथ साथ अभी ये Written Sources तो हम लोगों ने देख लिए, बट अभी हम लोग यहाँ पे इस सेशन में देखने वाले हैं Material Sources. आपण काय बघणार आहोत? भौतिक साधने बघणार आहोत। काय बघणार आहोत? भौतिक साधने, Material Sources, मतलब जो सोर्सेस जिसे हम टच कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि कौन से कौन से है हमारे पास, है ना, कॉइन्स, नाने, ठीक है, places of worship, things in daily use, मतलब वो लोग डेली यूज में क्या क्या थिंग्स यूज करते थे, जैसे हमारे डेली यूज में क्या क्या लगता है तो उनके भी डेली यूज में बहुत सारी चीज़ें जो है वो लगती होंगी, ठीक है। तो डेली यूज के चीज़ें, रॉयल सील्स, मतलब जो राजा महाराजा फरमान्स जारी करते थे, सील्स जारी करते थे, तो वो सील्स भी हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। ऑर्नामेंट्स, वो कौन से टाइप के ऑर्नामेंट्स पहनते थे, म्यूजियम्स, अलग अलग म्यूजियम्स है, क्लोथिंग, मॉडर्न आर्किटेक्चर। तो ये सारे क्या है हमारे पास, ये हमारे पास है Material Sources. क्या है हमारे पास? Material sources. मतलब ना देखना, कॉइन कौन से जमाने में आया था, उसका शेप कैसा था, उस पे इमेज किसका था, उस पे मतलब कौन से मतलब धातु से बना था, मिनरल से बना था, वो भी उसका मतलब शेप भी हम बोल सकते हैं कि उसका सर्कल था, स्क्वायर था, रेक्टेंगुलर था, ठीक है। मतलब अलग अलग पशुपति होते होते उसमें इंसान का फोटो है या एनिमल का फोटो है या प्लांट्स का फोटो है, मतलब ये सारी चीजें भी हमको इंडिकेट करती है कि वो जो कॉइन, पर्टिकुलर कॉइन हम जो पढ़ रहे हैं वो कौन से टाइम पे रिलीज हुआ था या बनाया गया था। तो इससे भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, इससे भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज बोल सकते हैं, history हमें पता चल जाती है। क्या पता चल जाती है? history हमें पता चल जाती है, ठीक है। अगर हम कॉइन्स की बात करते हैं, ठीक है, तो अगर इंडिया देखो, ये इंडिया का कॉइन है, 1970 में इसको बनाया गया था। ये कॉइन को कब बनाया गया था? 1970 में। अभी अगर तुम्हारे पास अगर कोई कॉइन रहेगा, देखना 10 रुपए का या 20 रुपए का या 1 रुपए का, उसको खोलना, उसके ऊपर ईयर देखना, उसके ऊपर आपको मैन्युफैक्चरिंग ईयर पता चल जाएगा, ठीक है। वही आप पुराने कॉइन्स को भी देख सकते हो, पुराने कॉइन को रखो और आज के कॉइन को रखो और डिफरेंस देखो कि क्या क्या डिफरेंस है दोनों भी कॉइन्स में, ठीक है। So basically we try to understand history with the help of coins, है ना। हम कॉइन्स के नाण्यांच्या थ्रू द्वारे आपण काय करतो, इतिहास समजायचा प्रयत्न करत असतो, ठीक है। कॉइन्स के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, history समझने की कोशिश करते हैं। And the changes in the printing of currency notes, ठीक है। तो करेंसी नोट्स भी देखना, पहले आज तो गुलाबी या अलग अलग कलर के हमारे पास नोट्स आ रहे हैं, तो पहले के नोट्स देखना, आज के नोट्स देखना, आप उसमें भी अगर आपको चेंजेस दिखाई देती है तो आपको एक पता चल जाता है कि history कैसे डेवलप हुई है हमारी, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो ये जो नोट्स है, ये नोट्स है, ये कौन प्रिंट करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। अगर हम आरबीआई की बात करते हैं ना, आरबीआई को एस्टेब्लिश किया गया था 1 अप्रैल 1935, है ना। आरबीआई को कब एस्टेब्लिश किया था? 1 अप्रैल 1935 को एस्टेब्लिश किया था। आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। कहाँ पे है? मुंबई में है। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये मुंबई में है, ठीक है, याद रखना। इसके लिए आरबीआई के लिए एक एक्ट है, RBI act 1934, RBI act 1934, ये एक एक्ट है। इस एक्ट के अंतर्गत आरबीआई की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। एंड इसका अभी हेडक्वार्टर कहाँ पे है हमारे पास? मुंबई में है, ठीक है। It has its own headquarter in Mumbai. देखो मैंने क्या बोला, आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है? मुंबई, ठीक है। मुंबई कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। The coins from 1950 to those used at present, the metal used for making them that different. देखो मतलब मेटल कौन सा यूज हुआ, उनका different shapes, diversity of subjects, ठीक है, Together help us to understand the important contemporary issue in India. ठीक है, coins to convey the message of population control and coins to communicating the importance of agriculture and farming. मतलब हर एक कॉइन जो है एक कुछ थीम बताता है। 1950 से लेके आज तक हमारे जो कॉइन के पीछे अलग अलग आप डायग्राम्स देखते हो या पिक्चर्स देखते हो, ठीक है, वो कुछ ना कुछ सोशल इश्यूज को दर्शाता है। ठीक है, जैसे कि पॉपुलेशन कंट्रोल का मैसेज हो सकता है, उस पर एग्रीकल्चर का हो सकता है, क्लाइमेट चेंज का हो सकता है। अभी आप करेंसी नोट आप देखोगे तो उस पर भी अलग अलग ताजमहल का है, रेड फोर्ट का है, तो एक सिग्निफिकेंस है, एक कुछ ना कुछ थीम, कुछ ना कुछ मॉरल वो क्या करता है, वो हमें बताने की कोशिश करता है। ठीक है, तर विद्यार्थी मित्रांनो, आपण जेव्हा पण हे कॉइन बघतो, कॉइनवर कोणता ना कोणता एक मेसेज दिलेला गेलेला असतो, तो मेसेज आपल्याला नीट दर्शवतो की आपले आजचे प्रॉब्लेम्स, सोशल प्रॉब्लेम्स काय आहे. सोशल प्रॉब्लेम्समध्ये बघा आपल्याकडे असतात की पॉप्युलेशन कंट्रोल करण्यासाठी एखादं थीम असू शकते, ठीक आहे, ॲग्रिकल्चरसाठी असू शकते फार्मर्सच्या, तर किंवा मग तुमचं वेगळं वेगळं इक्वॅलिटीसाठी, समानतेसाठी पण काहीतरी असू शकतं आहे. म्हणजे काहीतरी एक थीम तिथे कॉईनवर दिली गेलेली असते, ती थीम आपल्याला व्यवस्थित बघावी लागते, कारण की प्रत्येक शतकात दशकाचं एक वेगळाच वेगळा आपला प्रॉब्लेम असतो. मग ते प्रॉब्लेमला रिफ्लेक्ट करण्यासाठी हे लोक काय करतात, त्या कॉईनवरती इमेज टाकतात. ठीक है, All states of India have museums. अभी म्यूजियम की अगर बात करते हैं, संग्रहालय की बात करते हैं, ठीक है, तो सारे स्टेट्स के पास म्यूजियम्स है। ठीक है, आप मुझे कमेंट करके बताओ यार, आप कौन से कौन से म्यूजियम में घूमने गए हो या देखने गए हो, फटाफट बताओ मुझे। They enable us to understand the history. Museums में बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें रखी जाती है, जिससे कि हम उधर जाते हैं, जब देखते हैं तो हमको हमारा history के बारे में और ज़्यादा जानकारी हमें मिलती है। ठीक है, the Chhatrapati Shivaji Maharaj museum ये कहाँ पे है? मुंबई में है। रिजर्व बैंक म्यूजियम कहाँ पे है? पुणे में है। Apart from the government museum, some private collectors also set up their own museum. मतलब गवर्नमेंट के साथ साथ हमारे पास प्राइवेट म्यूजियम्स भी है। ये चीजें याद रखना, आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम ये कहाँ पे लोकेटेड है? मुंबई में लोकेटेड है। Reserve bank museum ये कहाँ पे लोकेटेड है? पुणे में लोकेटेड है। कहाँ पे लोकेटेड है? पुणे में। एंड छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम ये कहाँ पे है? मुंबई में है। कहाँ पे है? मुंबई में। अंडरग्राउंड म्यूजियम भी एक्चुअली मुंबई में आया है। अंडरग्राउंड म्यूजियम जहाँ पे जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उनके बहुत सारी चीजें वहां पे रखी गई है। ठीक है, आप सर्च करना अंडरग्राउंड म्यूजियम के बारे में, आपको पता चलेगा ये मुंबई में ही आया है, ये पहला ही है। ठीक है, they are based on distinctive subject. Museum भी सब्जेक्ट्स के ऊपर है। कुछ कुछ म्यूजियम सिर्फ कॉइन्स के लिए होते हैं, मतलब वो म्यूजियम्स में अलग अलग कॉइन्स मतलब जमा करके रख देते हैं। कुछ कुछ नोट्स के लिए होते हैं, लैम्प्स के लिए होते हैं, ठीक है, nut crackers in different shapes, cricket equipment, मतलब बहुत अलग अलग टॉपिक्स के लिए क्या होते हैं वहां पे म्यूजियम होते हैं। एंड म्यूजियम हमेशा याद रखना दो प्रकार के होते हैं। कौन से कौन से? एक तो आपके पास गवर्नमेंट सरकारी म्यूजियम होगा और दूसरा आपके पास कौन सा है? प्राइवेट म्यूजियम होगा। कौन सा म्यूजियम होगा? प्राइवेट म्यूजियम होगा, ठीक है। चलो, ओरल सोर्सेस, ओरल मौखिक स्रोत। ओरल सोर्सेस मतलब क्या? देखना कुछ चीजों का ना रिटर्न एविडेंस नहीं होता है, तो वो कैसे पास ऑन होते हैं? ओरली पास ऑन होते हैं। मतलब आपके फोर फादर से आपके दादाजी को मिलेगा, दादाजी से आपके पिताजी को मिलेगा, पिताजी से उनसे बेटे को, उनके बेटे से उनके बेटे को। तो ये एक story telling type orally transmit होते हैं जनरेशन टू जनरेशन। एक पिढीपासून दुसऱ्या पिढीपर्यंत ओरली जातात, मौखिक जातात। आपण ते फक्त बोलतो की तुझ्या दादांनी असं केलं होतं, तुझ्या दादांनी तसं केलं होतं, मग तो त्यांचा मुलगा जो आहे तर त्याच्या मुलाला सांगेल की तुझ्या परदादांनी असं केलं होतं, मग त्यांचे त्यांचे हे ओरल सोर्स म्हणजे ओरली ते निघून जातं, ठीक आहे. This sources include folk tales, folk songs, है ना, आपण स्टोऱ्या गोष्टी ऐकतो, ते गोष्टी तिकडे आहे, गाणी ऐकतो, प्रोवर्ब्स, बॅलड्स, पोवाडा. बॅलड्स म्हणजे काय? पोवाडा. पोवाडा तर तुम्ही ऐकलं असेल, शिवाजी महाराजांचे किती फेमस फेमस पोवाडे आहेत, पोवाडे, ठीक आहे. या सगळ्या गोष्टी काय ओरली आहे, काय ओरली आहे, ठीक आहे. Activist inspired by the powadas, हे बघा पोवाडाज ऑफ अण्णाभाऊ साठे, ठीक आहे, Annabhau Sathe and Amar Sheikh during the Samyukta Maharashtra movement. संयुक्त महाराष्ट्राच्या मुवमेंट वेळेस पोवाडे वगैरे खूप फेमस झाले होते अण्णाभाऊ साठेंचे आणि शेख यांचे, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. ओके, ऑडिओ व्हिज्युअल सोर्सेस पण आहे आपल्याकडे, टेलिव्हिजन, फिल्म्स, इंटरनेट, है ना. ऑडिओ व्हिज्युअल म्हणजे आपल्याला जे टीव्हीवर आपण बघतो किंवा गाणे वगैरे आपण ते ऐकतो, गाणे नाही स्टोरी वगैरे ते आपण ऐकतो, ते काय ऑडिओ व्हिज्युअल सोर्सेस आहे. Many domestic and foreign television channels also come under this head. History channel आपण बघितलं असेल टीव्हीवर, ते आपल्याला खूप सारी history सांगतं. डिस्कवरी चॅनल आहे, है ना, वेगळे वेगळे जॉग्रफीचे वेगळे वेगळे चॅनल असतात जे आपल्याला पृथ्वी कसं बनलंय त्याचा पण इतिहास सांगायचा प्रयत्न करतात, है ना. म्हणजे ऑडिओ व्हिडिओ सोर्सेस पण आपल्याकडे काय भरपूर आहेत, ठीक आहे. Okay, Film and Television Institute of India. The government of India started, क्या स्टार्ट किया इन लोगों ने? Film and Television Institute of India. कहाँ पे स्टार्ट किया? पुणे में। कहाँ पे स्टार्ट किया? पुणे में। कौन से ईयर में? 1960 में। फटाफट कमेंट करके बताओ कि 1960 में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन थे, है ना। 1960 में अगर आप देखोगे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जो थे वो थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। The purpose of providing public education, ठीक है। तो याद रखना ये आपको क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं, ये आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Film and Television Institute of India जो है वो कहाँ पे स्टार्ट हुई थी? पुणे में स्टार्ट हुई थी। कौन से ईयर में स्टार्ट हुई थी? 1960 में स्टार्ट हुई थी। And institution called Indian News Review, एक और है इंडियन News Review has produced various news reels on important events. This department has also produced various documentaries वगैरह त्यांनी बनवल्या आहेत. कोणी? इंडियन न्यूज रिव्ह्यूनी, ठीक है। The news released and documentaries are useful for studying the history of modern India. म्हणजे जे पण डॉक्युमेंटरीज, डॉक्युमेंटरी म्हणजे काय, जे शॉर्ट फिल्म्स रहते हैं और जो ओरिजिनल होते हैं एक्चुअली, किसी सामाजिक ले लो, पॉलिटिकल ले लो या इकोनॉमी, मतलब किसी भी चीज़ के ऊपर आप वो बना सकते हो और एक सोशल मैसेज देने की आप कोशिश करते हो वहाँ पे, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है जब हम मॉडर्न इंडिया की बात करते हैं। डॉक्यूमेंट्रीज देखना, आप अगर डॉक्यूमेंट्रीज देखोगे आपको बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज मिलेगी, ठीक है, जिससे कि हमको history पता चल जाती है, ठीक है। तर हे लोगो आहे, हे लोगो आहे कोणाचं? Film and Television Institute of India, Film and Television Institute of India, ठीक है। कब एस्टेब्लिश हुआ था ये? 1960 में एस्टेब्लिश हुआ था। कहाँ पे? पुणे में। कहाँ पे? पुणे में एस्टेब्लिश हुआ था ये, ठीक है। चलो उसके बाद till now we have seen some important sources for writing the history, है ना। हम लोगों ने इंपॉर्टेंट सोर्सेज देख लिए है, जैसे रिटर्न सोर्स था, मटेरियल सोर्स था, ये दो सोर्सेज देख लिए। And 21st centuries are changing rapidly, है ना। 21वां शतक जो है वो बहुत रैपिडली चेंज हो रहा है क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा आ रही है। For example during the transformation from the landline telephone, पहले कैसे था हमारे पास लैंडलाइन टेलीफोन्स था, आज सेलफोन्स है जिसको हम स्मार्टफोन्स बोलते हैं। A gadget called pager came up for the contacting people. सबसे पहले पेजर आया था, पेजर के बाद देखना आज 5G 6G तक जमाना जा रहा है, ठीक है। But it died out quickly as it had to come up, ठीक है। The huge amount of information available on the internet is used for studying history. आज देखना अगर आप गूगल या कुछ किधर आप सर्च करोगे तो आपको history का नॉलेज तो तुरंत मिल जाएगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी क्या है इतनी वास्ट हुई है। But the truth and the authenticity of this information need to be verified. हम लोग गूगल पे कुछ भी सर्च कर देते हैं बट एक्चुअली में वो सही है या गलत है, वो ऑथेंटिसिटी जो है उसकी वैलिडेशन जो है वो चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है यहाँ पे, है ना। हमारे पास कभी कभी कैसा होता है, गलत इन्फॉर्मेशन भी पास कर देते हैं कोई कुछ कुछ लोग। तो कभी भी इंफॉर्मेशन आपके पास आती है किसी भी चीज़ के बारे में तो आप सबसे पहले क्या करोगे, उसको वेरीफाई करने की कोशिश करोगे कि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास किसी ने दी है या आई है, जैसे सोशल मीडिया हो जाए या कोई कुछ भी हो जाए, तो उसको आपको वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी इंफॉर्मेशन के ऊपर आप ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं कर सकते हो, एक चीज़ हमेशा याद रखना, ठीक है। चलो, now it has become comparatively easy to study history, है ना। अभी तो इजी हो गया history because हमारे पास बुक्स भी अवेलेबल है, इंटरनेट पे सोर्सेस अवेलेबल है, हमारे पास फ्री वाईफाई आता है, 5G data है, तो उसकी वजह से हम क्या एक इजी एक्सेसिबल हो गया है। ये क्या हो गया, easy accessible. As these sources are from the contemporary period, they are easily available. Since a subject like history touches all the aspect of our life, है ना, हमारा जो history ये सब्जेक्ट है ये एक मनुष्य के सारे चीज़ों को टच करता है, मतलब सोशल लाइफ को देखता है, पॉलिटिकल लाइफ को देखता है, इकोनॉमिक लाइफ को देखता है, है ना, उनका जो भी उधर के कस्टम्स ट्रेडिशंस रहेगा वो भी देखेगा, ठीक है, लैंड रेवेन्यू सिस्टम देखेगा, टैक्सेशन सिस्टम देखेगा, उधर के जो तौर तरीके होते हैं, मतलब A to Z चीज़ों को, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन, ये सारी चीज़ों को क्या करता है history जो है वो टच करते रहता है, ठीक है। Efforts for preservation of such sources are made at all level. तो जो भी हमारे सोर्सेस है ये सारे लेवल, मतलब डिस्ट्रिक्ट हो, स्टेट हो, नेशनल हो, इंटरनेशनल हो, तो सारे लेवल पे इसको क्या करना चाहिए, हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए। We should also contribute to this effort. हमें भी इसमें क्या करना चाहिए, हमारा खुद का कंट्रीब्यूशन देना बहुत जरूरी है, ठीक है, याद रखना, क्योंकि ऐसा मत सोचना कि ये गवर्नमेंट का काम है या किसी संगठन का काम है और वही उसको प्रोटेक्ट करेंगे। ये हमारा भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो ऐतिहासिक डॉक्यूमेंट्स है या सोर्सेस है या हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स है, उसको हम क्या करें, प्रिजर्व करके रखें, ताकि आने वाली जनरेशन भी क्या करे, उसे देख सकती है, उसके बारे में सुन सकती है और हमारे जो इतिहास है उसको वो महसूस कर सकती है, ठीक है। चलो, तो अगर आपको कोई भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको कमेंट सेक्शन में आपके सारे डाउट्स को क्या डिस्ट्रॉय कर दूंगा। तब तक के लिए आप ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।